रोडीज के तर्ज पर खेला जाएगा बिग बॉस टीम्स में बढ़ जाएंगे कंटेस्टेंट आके क्या है पूरी खबर चलिए जानते हैं डीटेल में बिग बॉस 14 का आगाज होने वाला है और शो को लेकर सभी के मन में ना सर्फ excitement है बलकि काफी ज्यादा उम्मीदे भी हैं इस सीजन को पिछले सीजन के मुकाबले काफी अलग बताया जा रहा है कुरोना काल में शुरू होने वाले इस reality शो को पहले से भी बड़े लेवल पर तयार किया गया है ऐसे में क्या नया देखने को मिलेगा ये सवाल सभी के मन में है अब खबर के मुताबिक इस बार बिग बॉस को रियालेटी शो रोडीज की तरज पर बनाया गया है शो में सभी कंटेस्टेंट जीतने के लिए जरूर खेलेंगे लेकिन सभी किसी न किसी पीम का हिस्सा होंगे जी हाँ इस पर बताया ये जा रहा है कि बिग बॉस में सभी कंटेस्टेंट को टीम्स में बाट दिया जाएगा सिर्फ यही नहीं बलकि सभी टीम्स को हेड करेंगे वो मेंटॉर इस गेम में ना सिर्फ एक्सपर्ट होंगे बलकि शो में अपनी काबियत को साबित कर चुके ह शो में सधार शुकला, हिना खान, प्रिंस नरूला, गौहर खान को मेंटॉर के रूप में रखा जाएगा। सभी की अपनी टीम होगी और उसी आधार पर हार जीत का फैसला होगा। अपनी टीम के अलावा सुभिदाओं की वज़ा से भी विग बॉस सुर्खियों में चल रहा है। इस बार शो में सभी कंटेस्टन को कुछ खास सुभिदाएं भी दी जाएंगी जैसे स्पा, थेटर, रेस्टरेंट शामिल हैं। विग बॉस की ग्रेंड प्री लेकर आप कित बताएं। टेलेविजिन की लेटिस्ट अब्डेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।